काफ़ी गर्मी के दिनों में, खासकर रेगिस्तान वगैरह में जहाँ पर काफ़ी गर्मी पड़ती है, वहाँ पर हमें ऐसा भ्रम होता है मानो कि ज़मीन में पानी है। पानी न रहते हुए भी हमें ये भ्रम होता है मानो इन जगहों पे ज़मीन में पानी है। इस तरह के फेनोमेनॉन को कहा जाता है मिराज, जिसे कि हिंदी में मरीचिका कहा जाता है। ऐसा हमें गर्मी के दिनों में रोड्स में भी दिखता है। यहां पर देखें, रोड्स में भी हमें इस तरह का इफेक्ट दिखता है। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम लोग यही देखेंगे कि मिराज यानी कि मरीचिका होता क्यों है। ये दरअसल होता है रिफ्रैक्शन के कारण और Total Internal Reflection के कारण। तो ये हम लोग एक सिचुएशन कंसीडर कर रहे हैं रेगिस्तान का। यहाँ पर ये आदमी इस पेड़ का जो रिफ्लेक्शन है या कहें इमेज है, इसे नीचे भी दे-, देखेगा और इसे ऐसा भ्रम होगा मानो कि इस जगह पे पानी है, जिसके कारण उसे इसी पेड़ का रिफ्लेक्शन नीचे दिख रहा है। वेल, देखिए रेगिस्तान में काफ़ी गर्मी होती है क्योंकि बालू वगैरह जो मिट्टी वगैरह है ये बहुत जल्दी गर्म हो जाता है। गर्मी के दिनों में ये ज़मीन काफ़ी ज़्यादा गर्म होता है और इसके ऊपर का जो हवा है वो इतना गर्म नहीं होता है। जितना हम ऊपर चढ़ते जाते हैं उतना टेम्परेचर घटते जाता है। तो अगर हम इसे अलग-अलग लेयर्स में कंसीडर करें तो हम ये पाएंगे नीचे के लेयर्स में काफ़ी ज़्यादा गर्मी होती है, उसके ऊपर के लेयर में थोड़ा कम, उसके ऊपर के लेयर में और थोड़ा कम। जितना हम ऊपर चलते जाते हैं उतना टेम्परेचर कम होते जाता है। तो इसके कारण होता है लाइट का रिफ्रैक्शन। तो यहां से इस पेड़ के किसी भी हिस्से से लाइट जो इस इंसान के आंखों तक पहुंचेगा वो रिफ्रैक्ट होते हुए और फिर अंततः एक जगह पे Total Internal Reflection होते हुए ये आंखों तक पहुंचता है। चलिए थोड़ा सा डिटेल्स में देख लेते हैं इसे। ऊपर वाला लेयर का टेम्परेचर कम है, नीचे वाला लेयर का टेम्परेचर ज्यादा है और हमें पता है जहां टेम्परेचर कम होता है वहां एयर का जो ऑप्टिकल डेंसिटी होता है वो ज्यादा होता है। यहां पर ये ऑप्टिकली डेंसर मीडियम होगा रिलेटिवली और ये ऑप्टिकली रेयरर मीडियम होगा। अब देखिए, जब लाइट ऑप्टिकली डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में जाता है उस समय वो नॉर्मल से दूर डेविएटेड होता है, बाहर की तरफ डेविएटेड होता है। वो आपको यहां भी दिखेगा, डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में जा रहा है, यहां भी डेंसर से रेयरर में जा रहा है, फिर यहां भी डेंसर से रेयरर मीडियम में जा रहा है। तो ये नॉर्मल से दूर की तरफ डेविएटेड होते हुए जा रहा है और इस जगह पे हो रहा है Total Internal Reflection. Last video में आपने Total Internal Reflection के बारे में जाना था। तो यहां पर रिफ्लेक्शन होने के बाद, Total Internal Reflection होने के बाद जो लाइट रे नीचे की तरफ जा रहा था वो वापस रिफ्लेक्शन के बाद ऊपर की तरफ चढ़ने लगता है। अब इसके बाद जो है देखिए लाइट जो ट्रैवल कर रहा है ये ऑप्टिकली रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम की तरफ जा रहा है। तो ऐसे सिचुएशन में हमें पता है कि लाइट बेंड होता है नॉर्मल के डायरेक्शन में या नॉर्मल के तरफ, अंदर की तरफ डेविएटेड होता है। तो यहां पर देखिए ये नॉर्मल की तरफ डेविएटेड हुआ, यहाँ पर भी वही चीज़ होगा, फिर आगे भी यही चीज़ होगा। तो इस इंसान के आंखों तक जो यहाँ से निकला हुआ लाइट पहुंचा, ये इस तरह से रिफ्रैक्ट होते हुए फिर Total Internal Reflection होते हुए फिर आंखों तक पहुंचा। और हम चीज़ों को देखते कैसे हैं, हमें ये नहीं पता होता लाइट जो आ रहा है वो कहाँ पर रिफ्रैक्टेड हुआ, किस जगह पर रिफ्लेक्शन हुआ, ये सब हमें नहीं समझ में आता है। हमारी आंखें या हमारा ब्रेन जो परसेप्शन क्रिएट करता है वो सिर्फ इस इंफॉर्मेशन से कि हमारे आंखों में किस डायरेक्शन से लाइट आया, तो उस हिसाब से इस इंसान को इस जगह का जो लाइट है, यहाँ से निकला हुआ लाइट का एक रिफ्लेक्शन दिखे, दिखेगा, एक इमेज उसे दिखेगा और वो इमेज उसे इस जगह पे दिखेगा। मुझे रिफ्लेक्शन नहीं कहना चाहिए था, तो एक इमेज उसे यहाँ पर उसका दिखेगा, वर्चुअल इमेज बनेगा ये। और इसे, इस इंसान को ऐसा भ्रम होगा मानो कि इस जगह पे पानी है, जिसके कारण उसे इस पेड़ का रिफ्लेक्शन इस पानी में नीचे की तरफ दिख रहा है। तो इसी को मिराज कहा जाता है या मरीचिका कहा जाता है। तो अब हम लोग आगे के वीडियोस में इसी तरह का रिफ्रैक्शन और Total Internal Reflection के कारण होने वाले अलग-अलग तरह का जो फेनोमेना है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। जैसे कि डायमंड इतना स्पार्कलिंग क्यों होता है, ये इतना चमकदार क्यों होता है, और फिर ऑप्टिकल फाइबर किस तरह से काम करता है। तो उन वीडियोस का लिंक आपको यहाँ पर स्क्रीन पे मिल जाएगा। अब जाते-जाते मैं आपको बता दूं, स्टैंडर्ड ट्वेल्थ के लिए Ray Optics चैप्टर के सारे वीडियोस का जो playlist है उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहें, गुड बाय।